नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में चुनाव नज़दीक है और चुनाव नज़दीक को देखते हुए यहाँ पर कांग्रेस ने अपनी कमर कस ली है। कांग्रेस की बात की जाए तो महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा वहाँ पर बखूबी मेहनत करती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर चुनावी वादे भी किए जा रहे हैं। ऐसे में यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि कांग्रेस यहाँ पर सॉफ्ट हिंदुत्व कार्ड का कार्ड खेलती हुई नजर आ रही है, लेकिन यहाँ पर कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि हम सभी समुदाय को लेकर चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर Madhya Pradesh की बात की जाए तो Madhya Pradesh में कमलनाथ का वर्चस्व ज़्यादा दिखाई देता है, इसलिए यहाँ पर प्रियंका गांधी वाड्रा जिस तरीके से यहाँ पर उन्होंने चुनावी रण में उतरकर यहाँ पर पूजा पाठ की, इसी मुद्दे को लेकर अब भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें घेरने की शुरुआत कर दी है। ऐसे में आपको बता दें कि यहाँ पर जिस तरीके से पूरा माहौल है उसमें Madhya Pradesh congress ने हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक की तर्ज पर विधानसभा चुनाव के लिए अपना अभियान शुरू कर दिया है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने जबलपुर के गोरीघाट में नर्मदा तट पर विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की। प्रियंका गांधी का अंदाज यहाँ पर भी हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक जैसा ही था। यहाँ पर भी पांच वादे थे और पूजा पाठ से चुनाव अभियान का आगाज था। यानी Madhya Pradesh में कांग्रेस ने बखूबी टक्कर देने के लिए भारतीय जनता पार्टी को अपना इरादा बना लिया है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ये दावा करती हुई नजर आ रही थी कि Madhya Pradesh में वो ही जीत दर्ज कर पाएगी क्योंकि उनके पास jyotiraditya scindia है। लेकिन यहाँ पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने ये तय कर लिया है कि Madhya Pradesh में वो कमलनाथ को जिता कर रहेंगी। कमलनाथ यहाँ पर वो दबदबा रखते हैं जो सिंधिया भी नहीं रख पाएंगे क्योंकि अब वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुके हैं। तो अब ऐसे में प्रियंका गांधी वाड्रा के Madhya Pradesh में कदम रखते ही भारतीय जनता पार्टी ने उनके ऊपर निशाना साधना शुरू कर दिया है और सीधे तौर पर वो ये कहती हुई नजर आ रही हैं कि यहाँ पर हिंदू मुस्लिम किया जा रहा है, लेकिन कांग्रेस ने ना तो कर्नाटक में हिंदू मुस्लिम किया, ना हिमाचल में हिंदू मुस्लिम किया और ना ही अब वो Madhya Pradesh में ऐसा करते हुए नजर आ रही है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी अब जो यहाँ पर एक और रणनीति बनाती हुई नजर आ रही है और कांग्रेस को घेर रही है, इस मुद्दे को लेकर लेकर आपको क्या लगता है कि क्या फिर यहाँ पर Madhya Pradesh में वही हिंसा भड़काने का काम भारतीय जनता पार्टी करती हुई नजर आ रही है और कांग्रेस को यहाँ पर घेरती हुई दिखाई दे रही है? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।